दोस्तों, Abua awas yojana का आवेदन शुरू हो गया है सरकार आपके द्वार कार्यक्रम में, तो इसमें job card की जरूरत पड़ती है। यदि आप Abua awas yojana का आवेदन करना चाहते हैं आपके पंचायत में जब सरकार आपके द्वार कार्यक्रम का जो कैंप होगा उसमें कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको जो डॉक्यूमेंट्स की तैयारी करनी पड़ती है उससे रिलेटेड मैंने कंप्लीट वीडियो कल की डेट में बना दिया है, तो यदि अभी तक आप नहीं देखें तो जाके देख सकते हैं। एंड इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि उसमें उसमें जो डॉक्यूमेंट्स की जरूरत पड़ती है, नंबर वन आपका फॉर्म की जरूरत पड़ती है और साथ में आपको आधार कार्ड, पासबुक की जरूरत पड़ती है एंड जमीन का पर्चा और जमीन का रसीद का जरूरत पड़ती है और साथ में आपको लेबर कार्ड की जरूरत पड़ती है। यदि लेबर कार्ड यानी कि job card आपके पास नहीं है या फिर यदि आपके पास है लेकिन आपको ये नहीं पता कि आपका job card संख्या क्या है एंड आपको कैसे डाउनलोड करना है, Online डाउनलोड करने का पूरा प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। यदि आपका job card नहीं है तो वैसे स्थिति में आपको क्या करना चाहिए वो भी प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, तो वीडियो में बने रहिए। हेलो एवरीवन, मैं हूं आपका भाई Kishore, welcome to Kishor digital world. दोस्तों चैनल पर पहली बार है तो प्लीज Subscribe कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि सरकारी स्कीम से रिलेटेड हर एक सही Information आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए देर न करते हुए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं, यदि आपके पास job card है या फिर आप कंफ्यूजन में है कि क्या आपके पास job card है या फिर नहीं है, ये कंफ्यूजन आपका कैसे दूर हो सकता है। तो इसके लिए जो आपके पास स्मार्टफोन है उसी से आप सर्च कर सकते हैं कि आपका job card पहले से बना हुआ है या फिर नहीं बना हुआ है। यदि job card पहले से बना हुआ है तो job card नंबर क्या है एंड उसको डाउनलोड कैसे कर सकते हैं, पूरा प्रोसेस मैं आपको बताना शुरू करता हूं। तो सबसे पहले आप अपने मोबाइल में कोई भी ब्राउजर को ओपन करेंगे, then वहां पे सर्च करेंगे नरेगा झारखंड। यदि आप झारखंड से हैं तो, चूंकि ये Abua awas yojana झारखंड के लिए है, यदि किसी और स्टेट से job card का सर्च करना है तो वैसे आपको नरेगा के साथ आपको उस स्टेट का नाम लिखना है एंड उसका Website में आप आ जाएंगे। यहाँ पे फर्स्ट Website आपको दिख जाएंगे Mahatma Gandhi national rural development guarantee act, इसमें आपको क्लिक करना है एंड नरेगा का ऑफिशियल Website में आप आ जाएंगे। आपसे पूछा जाएगा आपका डिस्ट्रिक्ट, आपका डिस्ट्रिक्ट को यहाँ पे सेलेक्ट करना है, जो भी डिस्ट्रिक्ट से है, जैसे कि मैं दुमका से हूँ तो दुमका सेलेक्ट कर रहा हूँ, आप जिस भी डिस्ट्रिक्ट से हैं उसे सेलेक्ट करेंगे एंड उसके बाद यहाँ पर आपको ब्लॉक सेलेक्ट करना है एंड उसके बाद यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना होगा आपका पंचायत, जिस भी पंचायत का आपको job card सर्च करना है वो पंचायत आपको सेलेक्ट करना है। तो एग्जाम्पल के लिए मैं कोई भी सेलेक्ट कर लेता हूँ एंड यहाँ पे आपके पंचायत का एक डैशबोर्ड यहाँ पे ओपन हो जाएगा नरेगा का। इसी के माध्यम से नरेगा से संबंधित बहुत सारी Information को ले सकते हैं कि आपके पंचायत में कौन सा नरेगा से संबंधित वर्क हो रही है, वर्क का स्टेटस क्या है, ऑनगोइंग है, कंप्लीट है या फिर अभी शुरू हो रही है। तो इससे रिलेटेड बहुत सारी Information आपको इसी Website से मिलती है। यहीं से ये भी Information मिलती है कि आपके पंचायत में कितने job card अभी तक बन चुके हैं। तो इसकी Information लेने के लिए यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन आपको मिल रहा है job card रजिस्ट्रेशन का, इसी में आपको कंप्लीट डिटेल्स मिलेंगे job card से रिलेटेड। तो इसी में ये वन नंबर पे है, वन नंबर का आपको फाइव नंबर में क्लिक करना है। रजिस्ट्रेशन स्टेटस आपको यहाँ से पता चलेगा आपके पंचायत में कितने job card रजिस्ट्रेशन हो चुके हैं, वो डिटेल यहाँ से आपको पता चलेंगे। तो यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं गांव वाइज डिटेल्स आपको यहाँ पे गांव वाइज मिल जाएंगे। जैसे कि यहाँ पे अभी आप विलेज बरमनिया यहाँ पे देख पा रहे होंगे। इसी तरह अभी यहाँ पे दूसरा गांव में यदि आना है तो इसी तरह आप आगे बढ़ते जाएंगे तो आपको दूसरा गाँव मिलेंगे। जैसे कि आप जितना आगे बढ़ते जाएंगे, चूंकि ये पूरा पंचायत का यहाँ पे शो हो रहा है, तो इस तरह से आप जिस भी विलेज से हैं उसे सर्च करेंगे। जैसे कि आप यदि मोबाइल को यूज करें तो आपको राइट साइड में थ्री डॉट का एक ऑप्शन मिल रहा है, उसमें क्लिक करेंगे, फाइंड का एक ऑप्शन मिल रहा है, उसमें क्लिक करेंगे एंड आप अपने विलेज को सर्च करेंगे।
तो विलेज को सर्च करने के बाद आपका विलेज यहाँ पे शो हो जाएगा एंड उस विलेज में जितने भी job card रजिस्ट्रेशन हो चुका है वहाँ पे आप फाइंड आउट कर सकते हैं। आपके परिवार में जो भी मेंबर्स हैं उनका किसी न किसी एक का नाम वहाँ पे मिलेंगे यदि job card रजिस्ट्रेशन हो चुका है आपके परिवार में किसी का। तो वैसे आप फाइंड में अपने नाम से भी फाइंड कर सकते हैं, लेकिन स्पेलिंग आपका वही यहाँ पे देना पड़ेगा जो कि इसमें रजिस्ट्रेशन करते समय स्पेलिंग जो दिया हुआ है। तो यहाँ से आपको job card नंबर मिल जाएंगे। तो दोस्तों फॉर एग्जाम्पल हम लोग मान लेते हैं कि ये आपका नाम है, ये किसी भी मेंबर का नाम है, इसी में आपको राइट साइड में job card नंबर मिलेंगे, जेएच से शुरू होगा। यदि कोई और स्टेट्स का यहाँ पे ढूंढ रहे हैं तो उस स्टेट का कोड से शुरू होगा, चूंकि झारखंड का ढूंढ रहे हैं तो झारखंड का जेएच से शुरू होगा। और ये जो लास्ट कुछ डिजिट आपको देखेंगे, लास्ट डिजिट पर आपको ध्यान देना है। लास्ट डिजिट यहाँ पे आपको दिखेंगे जैसे कि जीरो जीरो वन स्लैश संतावन फिफ्टी सेवन यहाँ पे दिख रहा है, ये job card नंबर है। और नीचे यहाँ पे रजिस्ट्रेशन डेट दिख रहा है, तो रजिस्ट्रेशन डेट से आपको कोई मायने नहीं है, आपको job card number last digit आपको ध्यान देना है, लास्ट डिजिट ही आपका job card नंबर हुआ, ये पूरा नंबर आपका job card नंबर हुआ। तो यहाँ से आप बैक जाएंगे, जैसे यहाँ पे फोर्थ नंबर में एक ऑप्शन मिल रहा है job card employment register, इसमें आपको क्लिक करना है। यहाँ से आपका job card डाउनलोड हो जाएगा। तो इसमें वही चीजें आपको सर्च करना है, फाइंड आउट का ऑप्शन में जाना है एंड आपको फाइंड करना है। फाइंड में आपको वही चीजें सर्च करना है, जैसे कि आप जो भी आपका जॉब नंबर आपने वहां से नोट करके रखा उसे यहाँ पे फाइंड आउट करना है, लेकिन स्लैश के पहले जो नंबर आपको दिखे वो आपका विलेज कोड है, उसके साथ ही आपको फाइंड करना है, क्योंकि यदि आप 57 या फिर 52 आप सर्च करते हैं तो वो नंबर अलग अलग विलेज का हो सकता है। इस तरह से यदि आपके पंचायत में 10 विलेज हैं तो 10 नंबर उस हिसाब से हो सकते हैं। तो विलेज कोड के साथ आपको यहाँ पे फाइंड आउट करना है। फाइंड आउट करने के बाद जैसे कि मान के चलिए कि मैंने फाइंड आउट यहाँ पे किया, यहाँ पे आपको नाम के साथ जॉब नंबर यहाँ पे दिखेंगे, तो इसमें आपको क्लिक करना है। ध्यान रहे यहाँ पे आपके फैमिली हेड का ही यहाँ पे आपको नाम दिखेंगे, जिनके नाम पे job card बना हुआ है, केवल एक मेंबर का यहाँ पे नाम देखेंगे। तो उसके बाद यहाँ पे job card नंबर पे क्लिक करेंगे एंड जैसे job card नंबर पे आपने यहाँ पे क्लिक किया, देख सकते हैं यहाँ पे आपका job card यहाँ पे दिख चुका है। ये आपका, इसको आप प्रिंट आउट निकाल लेंगे और इसको आप यूज कर सकते हैं। यहाँ पे job card नंबर भी आपको दिख रहा है और आपके job card में कितने मेंबर्स ऐड हैं वो भी नाम यहाँ पे आपको दिख जाएंगे, और इसमें किस किस मेंबर का बैंक अकाउंट जुड़ा हुआ है, कौन सा बैंक का जुड़ा है, वो बैंक का नाम यहाँ पे आपको दिख जाएंगे। तो इस तरह से आप अपने job card को डाउनलोड कर सकते हैं, इसको प्रिंट आउट करके, और आप अपने Abua awas yojana के साथ इसको यूज कर सकते हैं, उसमें लगा सकते हैं जेरोक्स को। तो यदि आपके पास job card नहीं है तो job card के रूप में आप इसको यूज कर सकते हैं। और सेकंड में, और यदि आपको यहाँ पे job card नंबर आपको नहीं मिले, हो सकता है कि आपका job card रजिस्ट्रेशन ही नहीं हुआ है, तो वैसे स्थिति में आपको job card नया बनवाना पड़ेगा। हर एक नया job card बनवाने के लिए आपको आपके पंचायत का रोजगार सेवक से संपर्क करना होगा और उनके थ्रू और उनके थ्रू से नया job card आप बनवा सकते हैं। नया job card बनाने का बहुत ही सिंपल प्रोसेस है। यदि आपको एक फॉर्म आपको फिलअप करने होंगे, जो फॉर्म आपको उन्हीं के पास मिल जाएंगे, उनके साथ साथ आपको कुछ डॉक्यूमेंट जैसे कि आधार कार्ड, फोटो और पासबुक आपको लगाना पड़ेगा। एंड उसके बाद आपका job card तुरंत ही बन जाता है, 2 से 5 दिन के अंदर ही आपका बन जाएगा।
एंड यदि आपके कोई फैमिली मेम्बर का यहाँ पे नहीं दिख रहा है, हो सकता है कि आपके फैमिली हेड का यहाँ पे नाम दिख रहा है और किसी और के नाम से आपको Abua awas yojana का apply करना है, तो उनका नाम यहाँ पे ऐड करा सकते हैं, ब्लॉक के माध्यम से ऐड करा सकते हैं। इसके लिए भी आपको रोजगार सेवक से संपर्क करना है एंड उसका नाम यहाँ पे ऐड करा सकते हैं। यदि ऐड नहीं भी करा रहे हैं तो इस तरह से आप ऐड करा के उनका यूज कर सकते हैं। वैसे जॉब नंबर यही होने वाली है, तो आप इस जॉब नंबर को यूज कर सकते हैं ऐड कराने के बाद। दोस्तों अब हम लोग बात कर लेते हैं, यदि आपके पास job card नहीं है तो मैं प्रोसेस तो बता दिया कि कैसे आपको बनवाना है, लेकिन यदि आप तुरंत ये प्रोसेस नहीं करा पा रहे हैं तो वैसे स्थिति में आप apply कर सकते हैं। job card नंबर को आप ब्लैंक अभी छोड़ देंगे, बाद में job card रजिस्ट्रेशन आप करा लेंगे। फिलहाल आपका apply बिना job card का भी हो जाएगा, बाद में आपको यहाँ पे ऑप्शन दिया जाएगा। वैसे स्थिति में आपको job card दोबारा से देना पड़ेगा, तब तक आपको रजिस्ट्रेशन करा लेना पड़ेगा। तो रजिस्ट्रेशन कराने से रिलेटेड मैंने एक शॉर्ट में Information दे दिया। यदि इससे रिलेटेड कंप्लीट Information चाहिए कि कैसे आपको नया job card बनवाना है, तो उससे रिलेटेड मैं कंप्लीट Information किसी और वीडियो में लेके आऊँगा, लेकिन उसके लिए आपको कमेंट करना होगा कि आपको न्यू job card रजिस्ट्रेशन से रिलेटेड कोई वीडियो चाहिए, तो मैं उसके लिए पूरा प्रोसेस लेके आऊँगा, Online या ऑफलाइन जो भी प्रोसेस में डिटेल से बताऊंगा। तो I hope इस वीडियो में आप अच्छी तरह से समझ पाए होंगे कि job card यदि आपके पास है या नहीं है तो कैसे आप इसका समाधान निकाल सकते हैं, Abua awas yojana का लाभ कैसे ले सकते हैं। मैंने कंप्लीट Information देने का प्रयास किया। कोई और, कोई और Information चाहिए Abua awas yojana से रिलेटेड या फिर कोई और सरकारी योजना से रिलेटेड, तो उसके लिए कमेंट कीजिए। मैं नेक्स्ट वीडियो आपके सजेशन पे हंड्रेड परसेंट लेके आऊँगा। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। मिलते हैं किसी इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you. आपका दिन शुभ हो।